Audio Jungle.
नमस्कार, न्यूज़ ट्वेंटी BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर BIHAR के Samastipur जिला से आ रही है, जहां रोसड़ा थाना क्षेत्र के रहुआ डाक बंगला पथ पर ट्रैक्टर व ऑटो के बीच हुई टक्कर की सूचना पर घटनास्थल पर पहुंची रोसड़ा थाने की गश्ती दल के एक होमगार्ड जवान की सड़क हादसे में मौत हो गई। घटना सोमवार 25 जुलाई 2022 के देर शाम की बताई जा रही है। मृत जवान की पहचान विभूतिपुर थाना क्षेत्र के पटपारा गांव निवासी अट्ठावन वर्षीय रामचंद्र राय के रूप में की गई है, जो वर्तमान समय में रोसड़ा थाना में पदस्थापित थे। घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार रहुआ डाक बंगला पथ पर सोमवार की देर रात ट्रैक्टर और ऑटो में टक्कर की सूचना पर पहुंची रोसड़ा थाने की पुलिस हादसे में घायल हुए लोगों को अस्पताल भेजकर क्षतिग्रस्त दोनों गाड़ियों को सड़क किनारे खड़ा करवा रही थी कि इसी दौरान पीछे से आ रही तेज रफ्तार ट्रक ने सड़क किनारे खड़े होमगार्ड जवान को जोरदार ठोकर मार दिया, जिससे उसकी मौत घटनास्थल पर ही हो गई। ठोकर मारने के बाद ट्रक चालक ट्रक सहित भागने में सफल रहा। वहीं पुलिस ने पोस्टमार्टम की प्रक्रिया के बाद शव परिजनों को सौंप दिया। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए न्यूज़ ट्वेंटी BIHAR KI AWAZ के साथ। नमस्कार।
अच्छा।
रामचंद्र राय उनका नाम था।
हाँ।
वो रोसड़ा में होमगार्ड के सिपाही थे, रोसड़ा में गाड़ी चलाते थे। रात्रि में हमको एक बीस या डेढ़ बजे के करीब करीब फ़ोन आया वहीं से, जो उनका अफसर इंचार्ज थे इनके साथ में, जो आपका ससुर जी का मृत्यु हो गया। हमने पूछा भाई कैसे हो गया मृत्यु, तो बोला कि एक ट्रक वाला धक्का मार दिया।
हाँ। हाँ।
जब वहाँ गए तो जानकारी हुआ तो बोला एक ट्रैक्टर और वो क्या नाम है टेम्पू था, ऑटो टोटो रिक्शा बैटरी वाला, वो दोनों में घटना हो धक्का लग गया था।
हाँ। ट्रक। हाँ हाँ।
तो ये लोग अपना ले करके उसको हॉस्पिटल पहुंचाए, जो भी घटना वाले थे उसको ले गया। उसको गाड़ी को हटाने के दरमियान में इनको वहाँ जाने के बाद जो अफसर लोग बोले कि गाड़ी को हटाने के दरमियान में उनको ट्रक को चल- मार दिया धक्का, उस ट्रक वाला भाग गया।
अच्छा।
एक ट्रैक्टर और ऑटो रिक्शा में एक्सीडेंट हुआ था। ट्रैक्टर खींच कर ले जाने के क्रम में बगल में खड़े थे, वही, वही क्रम में जो है सो ट्रक आया, रौंदते हुए चला गया।